इस बुलेटिन इस स्पॉंसर बाइ कॉटिल एकाडमी रीवा के अंदर बैक्ट कर खतरनाक हतियारों से लैस पांच बदमास किसी गंभी वारदात को अंजाम देने की उजना बना रहे थे वहीं मुखमिर की सूचना पर सिटी कोत्वाली पुलिस की टीम ने दबिज दी जहां खंडहर की घेरा बंदी की और अंदर दाखिल होते ही आरोपियों पर बंदूग तान दी जिसके बास सभी आरोपियों ने पुलिस के सामने हतियार डालते वे सरेंडर कर दिया थाना प्रभारी आदित प्रताप सिंग ने बताया कि आरोपियों आपस में बातचीत करते हुए निपन्या में इस्तेत शराप की दुकान को लूटने की उज़ना बना रहे थे पुलिस की टीम भीतर दाखिल हुई और बदमासों पर बंदूप तान दी वहीं हैंड्सप कहते ही सभी बदमासों की हवा निकल गई और हाथ उपर कर खड़े हो गए बदमासों ने पुलिस के सामने हतियार डालते हुए खुद को सरेंडर कर दिया है सिटी कुटवाली पुलिस ने सबी बदमासों को गिरफदार कर लिया है और पकड़ कर ठाने ले आई है वहीं पकड़े गया रोपी में से यासीन हसन, उर्फ हसीन, अनवर खान, उर्फ आसु अंडा, राहत खान, मकसूद एहमद, रह्मान खान के पास से एक रिवॉल्वर, एक जिन्दा कार्तूस, एक तलवार, एक लुहे की कुपती, एक चाकू और एक बास करणडा फोलिस ने बरामत किया है परसों सिटी के तुवाली थाना परवारी को जानकारी मिली थी, कि निपनिया जो दारू की दुकान के पास में, कुछ बदमास टाइप की लड़के हैं, वो दारू की दुकान में, सराब दुकान में, डेकेटी बनाने की, डेकेटी डालने की उजना बना रहे हैं, उसी का स अपरादीन रिकार्ड के आदार ऐसे है कि अभी पषमधा पर उस दिन पहले बिस्मिद्ध दधाले थाना जेत्र का रहने वाले कृषन नाम की की हथ्या हुई थी उस हथ्या में भी इस पांच आरोपी जो पोटवाली में पकड़े कहें हैं डखेक्वेटिक विजना मनाते उ पांच आरोपियों में से एक का नाम याशीन है, एक का नाम अन्वर है, एक राहत खान है, एक मक्सूद रहमाद है और एक रहमान, यह जो पांच डकेतی की उज्जन बनाने वाले आरोपी थे, इसमे जो आरोपियों से एक रिवालबर जीन की आरोपियों से एक एक रिवालवर, एक तलवार, एक गुपती और एक चाक और एक डंडा ये भी जब्त किया गया पुलिस के दुआरा और विस्विद्धाइले पुलिस ने इन दोनों आरूपियों को जो हत्या में सामिल से उनको प्रतक से पुलिस रिमांट पर लिया हुआ है उनसे कर्वाइले पुलिस रिमांट से त Ugh